एक बार मेरे साइड में जो वीडियो चल रही है वो ध्यान से देखिए। इसमें आपको एक Wall Paneling दिख रही होगी। ये Wall Paneling हमने हाल ही में अपने एक प्रोजेक्ट में बनवाई है। है ना सुंदर? और सबसे अच्छी बात कितनी अलग लग रही है। अब जरा थोड़ा सा इमेजिन करो, ये वॉल आपके मास्टर bedroom में, लिविंग एरिया में, Drawing room में, dining एरिया में, फॉयर एरिया में या ऐसा कोई भी जगह जिसको आप हाईलाइट करवाना चाह रहे हैं वहाँ कैसी लगेगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिनव चौहान और आप देख रहे हैं 91 Homes, जहां पर हम इंटीरियर से रिलेटेड कमाल की बातें करते रहते हैं। तो अगर आपको भी ऐसी चीज में इंटरेस्ट है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आज के इस वीडियो में हम एक प्लेन दीवार को कुछ ऐसा बनाने जा रहे हैं, लेकिन इस वीडियो को बनाकर मेरा ये बिल्कुल नहीं है कि आप ये वॉल अपनी कॉपी कर लें। हाँ, वैसे चाहे तो कॉपी भी कर सकते हैं, इस वॉल की सारी डिटेल्स मैं दूंगा ही, लेकिन मेरा एम ये है कि आप ये वीडियो देखकर ये सीख सकें कि इस तरह की कोई भी दीवार जिसमें डिज़ाइन कोई भी हो वो कैसे बनवाया जाए। अब आप बहुत सारे डिज़ाइन मेरे साइड में देख रहे होंगे, इन सभी डिज़ाइन में एक चीज़ कॉमन है, वो ये कि आगे लकड़ी की पैनलिंग है और पीछे से उसमें लाइट आ रही है। इस वीडियो को देखने के बाद आप इनमें से कोई भी डिज़ाइन बहुत आराम से बना पाएंगे। इस वीडियो में आपको इस पैनलिंग के बारे में हर एक डिटेल मिल जाएगी, जैसे डिज़ाइन क्या चूज़ करें, कैसे चूज़ करें, मटेरियल क्या चूज़ करें, मटेरियल में कितना खर्चा आएगा, लेबर का खर्चा कितना आएगा और टोटल फिनिशिंग कैसे दी जाए। यानी इस वीडियो को देखने के बाद आप कोई भी वॉल की पैनलिंग बहुत आराम से कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब सबसे पहला स्टेप ये है कि आपको एक डिज़ाइन डिसाइड करना है। ये डिज़ाइन आप या तो मेरे साइड में जो वीडियो चल रही है, जो फोटो चल रही है, इनमें से कोई एक ले सकते हैं, जो मैं इस वीडियो में एग्जैक्ट बनाने वाला हूँ उसको कॉपी कर सकते हैं। आपके पास कोई interior designer है उसके पास जा सकते हैं, उससे कोई डिज़ाइन बनवा सकते हैं, या फिर चाहें तो आप खुद भी कोई डिज़ाइन बनवा सकते हैं। और अगर इनमें से कुछ भी नहीं हो रहा हो तो आप हमारे पास तो आ ही सकते हैं, हम आपका डिज़ाइन बिल्कुल करके दे देंगे। मैं मान के चल रहा हूँ कि डिज़ाइन आप खुद करने वाले हैं, किसी बाहर वाले से नहीं करवाने वाले। उसके लिए आपको क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी होगी वो मैं एक मोटा मोटा को बता देता हूँ ताकि आप आराम से कर सकें। सबसे पहले आपको नापनी अपनी दीवार और उसको परफेक्ट स्केल डाउन करना है। इसका मैं मतलब आपको बता देता हूँ। मान के चलते हैं आपकी जो दीवार है वो 12 फीट ऐसे, यानी लंबाई उसकी 12 फीट है और 9 फीट ऊंचाई है। इसको आपको एक पेपर पे बनाना है आपकी दीवार को, लेकिन करना है आपको परफेक्ट स्केल डाउन, यानी 12 फीट अगर ऐसे है तो उसको 12 इंच समझो, 9 फीट ऐसे है तो उसको 9 इंच समझो और इस हिसाब से पेपर पे बना लो। ऐसे करने से पेपर पर एक मोटा मोटा आपको आइडिया हो जाएगा कि आपकी जो दीवार है उसकी डायमेंशन कैसी है और उस पर कैसे डिजाइन अच्छा लगेगा। और इससे एक फ़ायदा ये भी होगा कि जब आप डिज़ाइन बनाओगे तो जहाँ पर डिज़ाइन 1 इंच का है आपको अच्छे से पता होगा कि दीवार पर ये चीज़ 1 फीट की होनी चाहिए, क्योंकि जैसे आपने स्केल डाउन किया था वैसे ही स्केल अप भी करोगे। हमने जो दीवार ली वो 12 फीट लंबी थी और 9 फीट ऊंचाई थी उसकी। 12 फीट में हमने 2 फीट एक तरफ छुड़वाए, 2 फीट दूसरी तरफ छुड़वाए, जहां पर हम लूवर्स लगवाने वाले हैं, और बीच में आने वाली है एमडीएफ की पैनलिंग। अब बीच में जो एमडीएफ की पैनलिंग आएगी वो भी बिल्कुल प्लेन तो हम कर नहीं सकते, अच्छा नहीं लगेगा देखने में, तो वहां पर हम स्क्वायर बॉक्सेस बनवा रहे हैं जैसा आप वीडियोस में देख ही पा रहे हो।
इन स्क्वायर बॉक्सेस का एक साइज़ आपको डिसाइड करना होगा। हमने जो साइज़ लिया है वो लिया है 16 इंच बाय 16 इंच का। आप अपनी पसंद के अनुसार और अपनी दीवार के साइज़ के अनुसार और कोई साइज़ भी ले सकते हैं, लेकिन आपको साइज़ डिसाइड करने से पहले दो चीज़ों का ध्यान रखना है। पहला तो ये कि साइज़ बहुत ज़्यादा छोटा मत ले लेना, बहुत सारे छोटे छोटे बॉक्सेस होंगे, देखने में थोड़े बुरे लगते हैं क्योंकि आपका स्पेस भरा हुआ देखने लगता है। पहले तो आपको ये ख्याल रखना है। दूसरा आपको ख्याल रखना है कि साइज़ ऐसा लो जिसमें वेस्टेज कम से कम जाए। जैसे जो आपका एमडीएफ का बोर्ड आता है वो आठ फीट बाय चार फीट का आता है। अब अगर आप इसमें 12 फीट 12 इंच बाय 12 इंच या 16 इंच बाय 16 इंच या 24 इंच बाय 24 इंच के बॉक्स कटवाते हैं तो आपकी वेस्टेज कम निकलेगी। इसके अलावा आप कोई भी साइज़ कटवाएँ, कटवा तो सकते हैं, लेकिन उसमें आपकी वेस्टेज ज़्यादा निकलेगी। तो बस इन दो चीज़ों का ध्यान रखो और बीच में आपको बॉक्सेस जिस भी साइज़ के बनवाने हैं वो बनवा सकते हैं। अब जो भी डिज़ाइन डिसाइड हुआ है वो आप पेपर पर बना लो, उसमें सारी मेजरमेंट बिल्कुल एक्यूरेट लिखना ताकि कारपेंटर कोई कंफ्यूजन ना हो। अब जो हमारी ड्राइंग है वो हम आपको साइड में दिखाई रहे हैं। अगर आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो ताकि आपकी अगर बाय चांस सेम दीवार निकलती है तो आप बिल्कुल इसी ड्राइंग के साथ जा सकते हैं। और अगर कुछ समझना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है व्हाट्सएप का, उस पर क्लिक करके आप सीधे हमारी टीम से बात कर सकते हैं और अपना पूरा का डिज़ाइन करवा ही सकते हैं हमसे। अब कागज़ पर आपका डिज़ाइन रेडी हो चुका है। अगर आपके घर लेबर ऑलरेडी लगी हुई है, कारपेंटर ऑलरेडी लगा हुआ है, तो उससे कहिए कि ये सेम डिज़ाइन दीवार पर बना दे ताकि एक पर्सपेक्टिव पता चल जाए कि डिज़ाइन अच्छा लग भी रहा है या नहीं। अगर ऐसा नहीं है तो खुद ही पेंसिल लो, स्केल लो और सेम डिज़ाइन आप दीवार पर बना लो ताकि आपको पता चल जाए कि आपका डिज़ाइन अच्छा लग भी रहा है या नहीं। एक बार डिज़ाइन बन गया, उसके बाद वहाँ मार्क कर लो कि वहाँ पर आपको बिजली का कनेक्शन कहाँ का चाहिए होगा। एक बार इस वाली पैनलिंग को ध्यान से देखिए, बीच बीच में लाइट आ रही है, लाइट के लिए जाहिर सी बात है वहाँ तार भी दिया गया होगा। अब मैं मान के चल रहा हूँ कि आपकी दीवार बिल्कुल प्लेन है जैसे मेरी थी, तो वहाँ हमें झिरी काटनी होगी। झिरी के लिए ज़रूरी है कि आप बिल्कुल एक्यूरेटली बता सकें कि कहाँ कहाँ पर आपको पावर सोर्स चाहिए, तो वहाँ पर मार्क कर लो। इसके बाद आपको जाना है बिजली की दुकान पर, वहाँ से आपको दो चीज़ें लेकर आनी है। पहले तो ये कि वहाँ से आपको डेढ़ एम एम का वायर लेकर आना है, उसके एक बंडल ही ले आना, और दूसरा पाँच कैबिनेट लाइट, जैसे मेरे में पाँच यूज़ हुई है, आप अपने हिसाब से देखिए कितनी यूज़ हुई है, उतनी कैबिनेट लाइट आप ला सकते हैं। अब ये चीज़ एक बार आप घर पर लेकर आए, उसके बाद आपको लेकर आना है एक इलेक्ट्रिशियन को। इलेक्ट्रिशियन से बोलना है कि सबसे पास का जो भी पावर सोर्स है, जैसे कोई स्विच बोर्ड हो या कोई इलेक्ट्रिक डब्बी हो, वहाँ से पावर लेनी है और सारे पॉइंट्स तक जानी चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि सारे पॉइंट्स आपस में एक झिरी के माध्यम से कनेक्ट हो जाएं। झिरी कुछ नहीं होता, दीवार में एक हल्की सी छेद मार दिया जाता है जिसके अंदर वायर को दबाया जा सके, जैसे कि आप वीडियोस में देख रहे होंगे। आपको नियरेस्ट पावर सोर्स से झिरी काटते हुए सारे पॉइंट्स को आपस में कनेक्ट कर देना है, उसके अंदर वायर को दबा देना है। यही वायर है जो पावर सोर्स से हर लाइट तक पावर लेकर जाएगी। हाँ, बस इतना ख्याल रखिएगा कि जहाँ जहाँ लाइट आने वाली है वहाँ तार ले गए, वहाँ से थोड़ा एक्स्ट्रा तार बाहर निकाल लेना और फिर आगे ले जाओ। ये इसलिए भी ज़रूरी है कि ताकि आगे पैनलिंग लगे तो उसमें से तार निकाला जा सके और लाइट लगाई जा सके। ये पूरा प्रोसेस बड़ा छोटा है, एक अच्छे इलेक्ट्रिशियन को मुश्किल से दो से तीन घंटे भी नहीं लगेंगे पूरा काम करने में, और दो से तीन घंटे में आपकी सारी झिरी कट के बिल्कुल रेडी हो जाएंगी।
इसके बाद आपको जाना है कारपेंटर के पास, जिसको लेकर आना है घर पर, और साथ ही में लेकर आइए कारपेंटरी का सामान। अब जब आप कारपेंटर की दुकान पर जाएंगे, यानी वुड की दुकान पर, वहां से आपको बोर्ड लेकर आना है। बोर्ड आप एमडीएफ बोर्ड भी ले सकते हो, एचडीएचएमआर भी ले सकते हो। हमने एमडीएफ लिया है, लेकिन अगर आपकी ऐसी कोई दीवार जिसके पीछे सीपेज जा सकते हैं या फिर आप कोस्टल एरिया में रहते हो, तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप H D H M R board लेकर आएँ। अब चाहे आप एमडीएफ लाओ, H D H M R लाओ, लेकिन आपको लाना है 12 एम एम का। अब हमारा जो साइज था वो था 8 फीट, यानी हमें दो बोर्ड काफ़ी थे। अब आपको देखना है कि आपके वहाँ कितने बोर्ड लगेंगे। हम दो बोर्ड 12 एम एम का एमडीएफ दुकान से लेकर आ गए। अब डिज़ाइन के अनुसार जो पैनलिंग में आपको बॉक्स दिख रहे थे वो आपको इन एमडीएफ में कटवाने हैं। ये एमडीएफ 12 एम एम मोटा है, आपको 6 एम एम गहरे ग्रुप्स कटवाने हैं, जिनकी जो विड्थ हो, जो चौड़ाई हो, वो 3 एम एम या 4 एम एम ले सकते हो। एक बार दोनों बोर्ड्स में आपके मन मुताबिक बॉक्स कट गए, उसके बाद इन एमडीएफ को आपको ले जाना है या एचडीएचएमआर जो भी आप लाए हैं उसको लगवाना है सीधे दीवार पर आपके डिज़ाइन के अनुसार। अब जब जब आप लगवा रहे हो आपको बस ख्याल दो चीज़ों का रखना है। पहले तो ये कि कील का इस्तेमाल ना करते हुए आपको गिट्टी पेच के माध्यम से इसको दीवार पर फिक्स करवाना है ताकि आगे तक की मजबूती बनी रहे। और दूसरा ये कि जब कारपेंटर फिक्स कर रहा हो उसको बोल दो कि पीछे से तार गई हुई है, वैसे उसको दिख ही रहा होगा, उसके आर पर कोई भी स्क्रू ना कर दे, उसे थोड़ा बच के चले। अब जब ये पैनलिंग दीवार पर लग रही होगी तो ध्यान रखिए कि कुछ बॉक्सेस होंगे जिसमें से आपको तार बाहर निकालना होगा लाइट के लिए। उन बॉक्सेस में छोटा सा होल पहले करवा के चलो और जब पैनलिंग लगवा रहे हो तो हाथ के हाथ ये जो वायर है वो बाहर निकलवा लो। अब एक बार आपकी पैनलिंग दीवार पर लग गई, यहाँ से शुरू होता है कॉम्प्लिकेटेड काम। वो ये है कि जिन जिन बॉक्सेस में लाइट आनी है उनमें आपको लाइट का प्रोविजन बनाना होगा। अब बनाना वो ऐसे है कि आप एक बॉक्स को लो, जैसे 16 बाय 16 जो हमने लिया है, उसको आधे में आपको एक ट्राइंगल सा बनाना है 12 एम एम की पट्टियों से। मैं जानता हूँ ये समझना थोड़ा सा मुश्किल है, इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ अच्छे से। वहाँ आपको 12 एम एम की ऐसे पट्टियाँ चिपकाओ, उसके ऊपर आप 6 एम एम का एमडीएफ बोर्ड लगा दो। अब हुआ क्या, बीच में ग्रूव बन गया, उस ग्रूव में आप लाइट लगा सकते हो और वहां से वायर भी बाहर निकाला जा सकता है। I know ये चीज़ समझ में थोड़ा सा मुश्किल है, चाहो तो रिवाइंड कर लो। मेरे साइड में जो ये इमेजेस चल रही है उनको ध्यान से देखते रहिए और आपको समझ आ जाएगा कि एग्जैक्टली आपको करना क्या है। अगर ये स्टेप आपने ठीक से किया तो आपके कई सारे बॉक्सेस ऐसे हो जाएंगे जिसमें बीच में से एक ट्रायंगल निकल के आने लग जाएगा। अब जब ये ट्रायंगल बना तो एक ग्रूव अंदर की तरफ बन जाएगा जहां पर आपको फिट करवानी है अपनी कैबिनेट लाइट्स। यहां पर कॉम्प्लिकेटेड काम होता है खत्म। अब चलते हैं अगले सिंपल स्टेप पर। अब बीच के 8 फुट में तो पैनलिंग हो गई, साइड के 2 फुट और 2 फुट बच गए। वहां पर आपको लेकर आना है डब्ल्यू पी सी लूवर्स को, जो 25 एम एम डीप होने चाहिए। दो वेरिएशन आते हैं, एक 12 एम एम या 13 एम एम का आता है और दूसरा 25 एम एम का आता है। आपको लेकर आना है 25 एम एम, क्योंकि डब्ल्यू पी सी लूवर्स जितने गहरे होते हैं उतने ज़्यादा अच्छे दिखाई देते हैं। जब आप दुकान पर लेने जाओ तो याद रखिएगा डब्ल्यू पी सी पैनल्स लगभग 6 इंच चौड़े होते हैं और 8 फीट लंबे होते हैं। तो आप एक बार साइज नाप के चलो, जैसे हमारा एक तरफ 24 इंच छूटा हुआ है तो हमें एक तरफ 4 पैनल्स की जरूरत पड़ेगी, यानी हम दुकान से टोटल 8 पैनल लेकर आए।
अब एक बार पैनल आपके पास आ गए तो पीछे कोई लकड़ी लगवाने की जरूरत नहीं इनको फिक्स करने के लिए, आप सीधे इनको दीवार पर लगवा सकते हैं। करना कुछ नहीं है, पीछे फेविकॉल लगवाओ, दीवार पर सीधे चिपकाओ और 20 नंबर की पौना इंच कील से जो हेडलेस होनी चाहिए वो सीधे ठुकवा दो। अब जब वो ठोके आपका कारपेंटर तो थोड़ा ध्यान रखिएगा कि वो जो पैनलिंग की डिज़ाइन है वो तोड़ ना दे, इसलिए उसको कह दो कि भाई थोड़ा ध्यान से ठोकना है और हेडलेस कील होगी तो दिखाई भी नहीं देगी। एक बार आपके डब्ल्यू पी सी लूअर्स लग गए, उसके बाद कारपेंटर काम हुआ खत्म। अब आपको लेकर आना है अपने पेंटर को। पेंटर से आपको करवाने हैं दो काम। पहले तो ये कि जहाँ जहाँ पर कील मारी होगी वो थोड़ा सा दिखाई दे रहा होगा, तो आपको कोई भी ब्लैक पेंट लो या फिर जो भी कलर के आपके डब्ल्यू पी सी लूवर्स हैं, जैसे हमारे अंदर से ब्लैक कलर के थे तो हमने ब्लैक पेंट लिया, हल्का सा उसका टचअप कर दिया ताकि कील दिखनी बिल्कुल बंद हो जाए। और दूसरा ये कि जब हमने ये एम डी एफ की पैनलिंग लगवाई थी तो गिट्टी पेच के माध्यम से इनको दीवार पर लगवाया था। अब गिट्टी पेच मजबूती तो दे देते हैं लेकिन वो छेद भी कर देते हैं एम डी एफ में, इसलिए आपको उनकी अच्छे से फिनिशिंग करवानी है। इनकी फिनिशिंग अच्छे से करवानी इसलिए भी ज़रूरी है ताकि कोई भी उभार हमें दिख ना सके, ताकि आगे जो फिनिशिंग आने वाली है वो बिल्कुल सीमलेस आए। अब मोटी मोटी पैनलिंग पूरी हो गई, लेकिन अब करनी है इसकी फिनिशिंग। फिनिशिंग में एम डी एफ के ऊपर आप कई चीज़ें करवा सकते हैं। आप पी यू करवा सकते हैं, ड्यू को पेंट करवा सकते हैं, या फिर इनेमल पेंट करवा सकते हैं गन के साथ, या फिर आप हमारी तरह इसके ऊपर सीधे वॉलपेपर लगवा सकते हैं जो देखने में बहुत अच्छा लगता है और सबसे अच्छी बात इसका खर्चा बहुत ही कम आता है। तो अगर आप भी हमारी तरह डिसाइड करते हैं कि आपको इसके ऊपर वॉलपेपर लगवाना है तो अगले स्टेप में आपको जाना है वॉलपेपर की दुकान पर। वॉलपेपर में आपको डिजाइन बहुत सारे मिल जाएंगे, वो मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि कैसे लाना है। बस इतना ध्यान रखिएगा बहुत ज़्यादा भरा हुआ मत लाना, भरा हुआ आते ही जो पैनलिंग की पूरी शो है वो खत्म हो जाएगी और बीच के ग्रुप दिखने बंद हो जाएंगे, इसलिए भरा हुआ वॉलपेपर बिल्कुल मत लाना। दूसरी चीज़ आपको ये ध्यान रखनी है कि जब भी आप वॉलपेपर लेने जाओ तो वॉलपेपर आपको हमेशा अच्छी क्वालिटी का लाना है। आप दुकान वाले को कहिए कि मुझे कोरियन पेपर का वॉलपेपर चाहिए। ये एक तरह का प्रकार होता है, इसमें एक पेपर आता है जो थोड़ा कपड़े जैसा दिखता है, वो वॉलपेपर काफ़ी अच्छा होता है, दिखने में भी काफ़ी अच्छा होता है, प्लस उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है, तो आप वही घर पर लेकर आइएगा। तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि एक वॉलपेपर का रोल एक बार में 45 स्क्वायर फीट कवर कर सकता है। तो आप पहले देख कर चलो कि आपके कितने स्क्वायर फीट एरिया है जो आपको कवर करना है और एक वॉलपेपर कितना कर पाएगा। इस हिसाब से आप डिसाइड कर पाएंगे कि आप कितने रोल लेना चाहते हैं। जैसे हमारे लिए दो रोल काफ़ी थे तो हम दुकान से आकर दो रोल लिया है। इसके बाद आपको लाना है वॉलपेपर वाले को, क्योंकि वही इसको चिपकाएगा आपकी पैनलिंग पर। वॉलपेपर वाला इस केस में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा क्योंकि प्लेन दीवार नहीं है, बीच में जो ग्रूव्स है वो भी दिखने चाहिए। तो छोटे-छोटे हिस्सों में वॉलपेपर को काट कर इनके ऊपर लगाना शुरू करेगा ताकि आपके जो ग्रूव्स है वो भी साफ-साफ दिख सकें। अब मैं रिकमेंड करूंगा कि ये चीज़ आप अपने सामने खड़े होकर करवाएं, क्योंकि आपने जितनी मेहनत करी है बीच में ग्रूव वगैरह देने में, अगर वॉलपेपर वाले ने ठीक से नहीं काटा कुछ भी और बीच के आपके ग्रूव छुपने शुरू हो गए तो देखने में वो उतना ही बुरा लगने लगेगा। इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना है, थोड़ा सा आपको सुपरवाइज करने की ज़रूरत है और आपका वॉलपेपर बिल्कुल सीमलेसली चिपक जाएगा। बस ये करते ही लाइट जलाइए और देखिए कि आपने कितने कमाल की चीज़ बनाई है। लेकिन काम यहाँ खत्म नहीं होता है, हमने दीवार बना तो दी, लेकिन सबसे बड़ी बात आती है कि खर्चा कितना हुआ। तो एक बार कॉस्ट की तरफ भी देख लेते हैं। सबसे पहले हम गए हम बिजली की दुकान पर, जहां से हमने पांच कैबिनेट लाइट ली और डेढ़ एम एम की वायर ली। ये सारा सामान मिलाकर मुश्किल से मुश्किल 2000 का आराम से आ जाएगा। हालांकि उससे कम ही आएगा, मैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा पकड़ के चल रहा हूँ।
इसके बाद आप गए लकड़ी की दुकान पर, जहां से आप 12 एमएम के दो एमडीएफ के बोर्ड लेकर आए। अब चालीस रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से भी लें तो इसका आपकी कैलकुलेशन आती है कि आपका खर्चा लगभग तीन हज़ार का हो गया। इसके अलावा आप छः एमएम का बोर्ड भी लाए होंगे ऊपर लगाने के लिए, वहां पर आपका खर्चा आ गया हज़ार रुपये का, यानी चार हज़ार रुपये में आपकी लकड़ी के पैनल आ गए आपके पास। इसके अलावा थोड़े स्क्रूज, फेविकॉल वगैरह भी यूज़ होंगे, तो वो मान के चलो पाँच सौ रुपये से ऊपर नहीं आएंगे, तो वहाँ पाँच सौ खर्चा हो गया। इसके बाद गए आप डब्ल्यू पी सी लूवर्स की दुकान पर, वहाँ से लूवर्स लेने। लूवर्स जो होता है एक बहुत आराम से सात सौ रुपये का आ जाता है। हमने आठ लूवर्स का इस्तेमाल किया तो टोटल कितने हो गए, यानी छप्पन सौ रुपये में आपके डब्ल्यू पी सी लूवर्स भी आपके पास आ गए। सबसे आखिर में हम गए वॉलपेपर की दुकान पर। वॉलपेपर एक रोल लगभग पंद्रह सौ का आता है, तो तीन हज़ार रुपये में आपके पास दो रोल आ गए। अब इन सबको कैलकुलेट किया जाए तो अप्रॉक्सीमेटली पंद्रह हज़ार में आपका सारा मटेरियल आ गया। अब देखते हैं लेबर का क्या हुआ। लेबर में सबसे पहले आप लेकर आए इलेक्ट्रिशियन को। इलेक्ट्रिशियन का वैसे ज़्यादा काम है तो नहीं, फिर भी मान के चलते कि वो दो हज़ार रुपये आपसे ले लेगा। हालांकि ये भी मैं थोड़ा हायर साइड लेकर चल रहा हूँ। इसके बाद आप लेकर आए कारपेंटर को। कारपेंटर की एक दिन की दिहाड़ी यानी डेली वेजेस हज़ार से दो हज़ार के बीच में हो सकती है, चलो पंद्रह सौ मान के चलो। अब हमें दो कारपेंटर की जरूरत पड़ेगी एक दिन के लिए, यानी कारपेंटर का आपका खर्चा हो गया तीन हज़ार रुपये। इसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी पेंटर की। पेंटर का हालांकि बहुत ज़्यादा काम नहीं है, कुछ घंटों का ही काम है, फिर भी हम मान के चलते हैं कि अब पेंटर को अलग से लेकर आएंगे तो हज़ार रुपये आपसे ले लेगा, यानी हज़ार रुपये गए पेंटर के पास। इसके बाद लेकर आए वॉलपेपर वाले को। वॉलपेपर वाला एक रोल लगाने के लिए चार सौ रुपये लगभग ले लेता है। अब हम दो वॉलपेपर लेकर आए थे तो दो रोल के हुए आठ सौ रुपये, यानी लेबर कॉस्ट को टोटल देखा जाए तो लगभग सात हज़ार के आसपास ये भी बनती है। पंद्रह हज़ार का मटेरियल, सात हज़ार की लेबर, इन दोनों का आपस में मिलाए तो आता है बाईस हज़ार रुपये। चलो इसमें हज़ार रुपये और जोड़ देते हैं, जो इधर उधर ट्रैवल करना, इधर से उधर सामान लाना, उसमें चले जाएंगे, यानी हो गए टोटल तेईस हज़ार रुपये। अब ये तेईस हज़ार तो हो गए, लेकिन ध्यान रखिए कि मैंने आपको जितनी भी कीमत बताई है वो थोड़ा ऑन अ हायर एंड ही बताई है, थोड़ा हायर साइड पे ही बताई है। यानी अगर आप थोड़ा समझदारी के साथ चलेंगे तो ये कॉस्ट तेईस हज़ार से घटकर बीस हज़ार के नीचे बहुत आराम से आ जाएगी। तो देखिए, मात्र बीस हज़ार रुपये, दो से तीन दिन की मेहनत और ये वीडियो के दम पर आपने कितनी सिंपल दीवार को कितना कमाल का बना दिया है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी भी लगी होगी और सबसे कमाल की बात आपको समझ भी आई होगी। फिर भी कई बार ऐसा होता है कि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें समझाने के लिए आपके मन में अभी भी कोई कंफ्यूजन अगर रह गया तो प्लीज़ नीचे कमेंट में उनको पूछ लीजिए, मैं उनको जवाब वहीं दे दूंगा। अब जब आप कमेंट करें तो हिचकिएगा बिल्कुल मत, क्योंकि आपका एक कमेंट कई हज़ार लोगों का डाउट भी हो सकता है, यानी आपके एक कमेंट के माध्यम से कई हज़ार लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। अगर आप अपना घर interiordesign करवाना चाहते हैं तो आपको करना कुछ नहीं है, नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है व्हाट्सएप का, उस पर क्लिक करो, आपकी बात सीधे हमारी टीम से होगी और हमारी टीम से बात करके आप अपना पूरे घर का interiordesign बहुत आराम से करवा सकते हैं, सबसे इनोवेटिव वे में और सबसे कमाल की बात सबसे सस्ते वे में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और आपको मेरा काम पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। आपके लिए सब्सक्रिप्शन एक सेकंड का काम होता है, लेकिन ये मुझे मोटिवेशन देता है कि मेरा काम ठीक जा रहा है तो चलो आगे बढ़ते रहते हैं। तो चलिए अब मिलेंगे अगली वीडियो में एक अच्छे नए टॉपिक के साथ, जहां मैं आपको बहुत सारी जानकारी दूंगा बड़े ही सिंपल शब्दों में और बड़े ही कम टाइम में। तब तक के लिए गुड बाय।